नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और आपके साथ मैं हूं निभा सिंह। कोरोना वायरस के साथ साथ ब्लैक फंगस भी केंद्र सरकार और राज्य सरकार को परेशानी में डाल दिया है। कई ब्लैक फंगस के मरीज सामने आ रहे हैं और कई मरीजों की मृत्यु भी हो जा रही है, जिससे लोग काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं। हम आपको बता दें कि इसको देखते हुए राज्य सरकार, केंद्र सरकार ने ब्लैक फंगस को महामारी घोषित किया है, जिसको लेकर के लोगों को सावधान रहने की बहुत ज़रूरत है। आजकल सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया जा रहा है, पोस्ट प्रसारित किया जा रहा है कि चिकन खाने से, मुर्गी खाने से ब्लैक फंगस के मरीज सामने आ रहे हैं। ये दावा किया जा रहा है कि फंगस जो है वो चिकन खाने से हो रहा है। हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे और ये बताएंगे कि क्या ब्लैक फंगस चिकन खाने से हो रहा है या चिकन खाने से हो सकता है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें। केंद्र सरकार ने पहले ही सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को ब्लैक फंगस संक्रमण को महामारी घोषित करने का निर्देश दिया है। केंद्र के निर्देश में कहा गया है कि इस संक्रमण से कोविड 19 रोगियों में लंबे समय तक बीमारी और मृत्यु दर बढ़ रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से इसे महामारी रोग अधिनियम के तहत सूचीबद्ध करने को कहा है। इसी बीच सोशल मीडिया पर एक पोस्ट प्रसारित किया जा रहा है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों से काला कवक पैदा हो सकता है। मैसेज में कहा गया है कि पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों के कारण ब्लैक फंगस का संक्रमण फैल रहा है। कृपया कुछ दिनों के लिए पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों को ना खाएं और सुरक्षित रहें। बता दें कि फैक्ट चेक में पता चला है कि इस वायरल मैसेज में कोई सच्चाई नहीं है। भारत सरकार की प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की टीम ने जब इस दावे की पड़ताल की तो मालूम चला कि इस दावे में तनिक भी सच्चाई नहीं है। मुर्गियों से ब्लैक फंगस फैलने का कोई भी मामला अभी तक सामने नहीं आया है। PIB फैक्ट चेक ने इसे ट्विटर पर शेयर किया है। ट्वीट में कहा गया है कि इस बात का कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है कि संक्रमण मुर्गियों से इंसानों में फैल रहा है। हम आपको बता दें, PIB फैक्ट चेक ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से इस बात को शेयर करते हुए, इस पोस्ट को शेयर करते हुए लोगों को ये कहा है कि इस बात में तनिक भी सच्चाई नहीं है। ये दावा पूरी तरह से झूठा है कि मुर्गी या चिकन खाने से ब्लैक फंगस संक्रमण, ब्लैक फंगस हो सकता है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें dtvbharat के साथ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।